रही है और आपने भी जब बजेट देखा होगा तो आप सब के ध्यान में आया होगा कि आपके सुझावों को आपके विचारों को इसमें समाविश्च करने का बर्सक प्रयास किया गया है वो काम तो हो गया अब जो आज का ये समवाद है ये समवाद कुर्शी सुधारों और बजेट के प्रावधानों को हम आगे बढ़ाएं तेजी से आगे बढ़ाएं लास्ट माइल डिलिवरी तक पहुचे निश्य समय सीमा में करे और बड़ी एफिशन्सी के साथ करे और फिर भी सबको जोड़ करके करे पब्लीक प्रावेट पार्टनर्शिप का परफेक्ट नमूना सेंटर और स्टेट का कोडिनेशन का परफेक्ट नमूना ऐसा हम आज की चर्चा से निकालना चाहते हैं इस वेबिनार में एग्रिकल्चर, डेरी, फिसरीज जैसे भाती-भाती के सेक्टर्स के एक्सपर्ट भी है पब्लीक, प्रावेट और कोपरिटिव सेक्टर के साथी भी आज हमें उनके विचारों का भी लाब मिलने वाला है और देश के रूरल एकोनोमी को फंड करने वाले बैंकों के प्रतिनिदी भी है आप सभी आत्मनिर्भर भारत के लिए जरूरी आत्मनिर्भर गरामिन अर्थेववस्ता के महत्वपुन स्टेक होल्डर्स है मैंने कुछ समय पहले संसद में इस बात को विस्तार से रखा था कि कैसे देश के छोटे किसानों को ध्यान में रखते हुए सरकार ने बीते वर्षों में अनेक महत्वपुन नेड़ने लिये हैं इन छोटे किसानों की संख्या 12 करोड के करीब हैं और इनका सस्थक्तिकरण इन छोटे किसानों का एमपावर्मेंट ही भारतिय कुछी को अनेक परहशानियों से मुक्ती दिलाने में बहुत मदद करेगा इतना ही नहीं ग्रामिन एकोनोमी का ड्राइविंग फोर्स भी वही बनेगा मैं अपनी बात आगे बढ़ाने से पहले बजेट में क्रिशी के लिए जो किया गया है उसकी कुछ हाइलाइट्स आपके सामने दोहराना चाहता हूँ मैं जानता हूँ आप इन सारी बातों से परिचीत है सरकार ने इस बार एग्रिकल्चर क्रेडिट टार्गेट को बढ़ा कर 16,50,000 करोड रुपया कर दिया है इसमें भी पशुपालन, डेरी और फिसरीच स्रेक्टर को प्राफिक्ता दी गई है रूरल इंफास्टिकर फंड को भी बढ़ा कर 40,000 करोड रुपया कर दिया गया है माइक्रो इरिकेशन फंड की भी राशी बढ़ा कर दोगुना कर दी गई है अपरेशन ग्रीन स्कीम का दायरा बढ़ा कर अब 22 परिसेबल प्रोड़क्स तक कर उसको कर दिया गया है देश की एक अजार और मंडियों को इनाम से जोडने का फैसला लिया गया है इन सारे ही निर्णव में सरकार की सोच जलकती है सरकार का इरादा मैसूस होता है और साथ साथ सरकार के विजन का पता चलता है और ये सारी बाते आप सब के साथ चर्चा में से उबरी हुई है जिसको हमने आगे बढ़ाया है लगातार बढ़ते हुए कुर्शी उत्पादन के बीच 21 सदी में भारत को पोस्ट हार्वेस क्रांती या फिर फूर्ड प्रोसेसिंग क्रांती और वेल्यू एडिशन के आवशक्ता है देश के लिए बहुत अच्छा होता अगर ये काम दो तीन दसक पहले ही कर लिया गया होता अब हमें जो समय बित गया है उसकी भरपाई तो करनी ही करनी है आने वाले दिनों के लिए भी अपनी तैयारी और अपनी तेजी को बढ़ाना है सात्यों अगर हम अपने डेरी सेक्टर को ही देखें तो आज वो इतना मजबुत इसलिए है क्योंकि इतने दसकों में उसने प्रोसेसिंग का बहुत विस्तार किया है आज हमें एगरिकल्चर के हर सेक्टर में हर खाद्यान, हर सबजी, फल, फिसरीज, सभी में प्रोसेसिंग पर सबसे जादा फोकस करना है और प्रोसेसिंग की विवस्ता उसे सुधार निकले जरूरी है किसानों को अपने गाउं के पास ही स्टोरेज की आधुनिक सुविधा मिले खेट से प्रोसेसिंग यूनिट तक पहुंचने की विवस्ता सुधार नी ही होगी प्रोसेसिंग यूनिट की हैंड होल्डिंग फार्मर, प्रोडूशर, और्गनाजिशन्स मिल करके करें और हम सब ये जानते हैं कि फूट पोसेसिंग करांती के लिए देश के किसानों के साथ ही देश के पब्लीक, प्राइवेट, कॉपरेटिव सेक्टर को भी पूरी ताकत से सही दिसा में आगे बढ़ आना होगा साथियों, आज ये समय की मांग है कि देश के किसान की उपज को बाजार में जादा से जादा विकल्प मिले सिर्फ रौ प्रोड़क्ट या फिर सिर्फ उपज तक किसानों को सिमित रखने का नुशान देश देख रहा है हमें देश के अग्रिकल्टर सेक्टर का प्रोसेस्ट फूर्ड में के वैश्विक मार्केट में विस्तार करना ही होगा हमें गाउं के पास ही एग्रो इंडस्री क्लस्टर के संख्या बढ़ानी होगी ताकि गाउं के लोगों को गाउं में ही खेती से जुड़े रोजगार मिल सके और गरिनिक कलस्टर, एक्सपोर्ट कलस्टर, इसकी इसमें भहत बड़ी भूमिका होगी है गाउं से एग्रो बेंस प्रोडवक्टs सेहरों के तरफ जाएं और सेरों से दूसरे इंड़िस्ट्रियल प्रोड़क गाउं पहुंचें ऐसी स्थिति के दरफ हमें बढ़ना होगा अभी भी लाखों माइक्रो फूर्ड प्रोसेसिंग उनिट्स देश में चल रही हैं लेकिन उनका विस्तार करना उनके सामर्त को बढ़ाना ये आज समय की मा प्रोड़क्ट इस योजना कैसे हमारे उत्पादकों को हमारे उत्पादों को विश्व बाजार तक लेकर जाएं इसके लिए हमें पूरी तांकर से जूटना होगा साथियों सिर्फ खेती ही नहीं यहां तक की फिशरी सेक्टर में प्रोसेसिंग का भी एक बहुत बढ़ा स्कोप हमारे यहां है बले ही हम दुनिया के बड़े फिश प्रोडूसर है एक्सपोर्टर है मैं से एक है लेकिन प्रोसेस फुष के इंट्रनेशनल मार्केट में हमारे पूपस्तिती बहुत सिमित है भारत की फिश इस्ट एशिया से होते हुए प्रोसेस फुर्म में विदेशी मार्केट तक पहुँची है यह स्थित्य हमें बदल नहीं होगी साथ को इसके लिए जरूरी रिफॉर्म्स के अलावा करीब ग्यारा हजार करोड रुपय की प्रोड़क्शन लिंक इंसेंटिव की योजना भी सरकार ने बनाई है जिसका लाव इंडुस्ति उठा सकती है रेडी टू इट, रेडी टू कुक, फलसबजियां हो, सीफूड हो, मोजारेला चीज हो ऐसे अनेक उत्वादों को प्रोटसाही किया जा रहा है कोवीर के बाद, देश और विदेश में ऐसे बहतरीन प्रोड़क्श के डिमांड कितनी बढ़ गई है, यह आप मुझसे बहतर जानते हैं साथियों, आपरेशन ग्रिन्स योजरा के तहट, किसान रेल के लिए सभी फलो और सब्जियों के परीवहन पर पचास प्रतिशत सबसेड़ी दी जा रही है किसान रेल भी आज देश के कोल्ड स्टोरेज नेटवर का ससक्त माध्यम बनी है यह किसान रेल छोटे किसानों, मच्छवारों को बड़े बाजार और जारा डिमांड वाले बाजार से जोडने में सफल हो रही है बीते छे महिने में ही करीब पौने तिन सो किसान रेल चराई जा चुकी है और इनके जरीए करीब एक लाख मेट्रिक टन फल और सबजियां ट्रांस्पोर्ट की जा चुकी है यह छोटे किसानों के लिए बहुत बड़ा माध्यम तो है ही कंज्यूमर और इंडस्ट्री को भी इसका लाब हो रहा है सात्यों देश भर के जीलों के बीच में वहां पैदा होने वाले फल सब्जियों की प्रोसेसिंग के लिए ट्रस्ट्रस बनाने पर बल दिया जा रहा है इसी तरह आत्म निर्वर अभियान के तहट प्रधान मंत्री सुक्ष्मक खाद्य प्रसंसकान अन उद्यम उन्नयन स्कीम के तहट लाखों छोटी फूड एंड प्रोसेसिंग उनिट्स को मदद की जा रही है इसके लिए जरूरी इन्फास्क्ष से लेकर यूनिस लगाने तक आपकी भागीदारी बहुत महतोपुन है साथ यव फूड प्रोसेसिंग के साथ साथ हमें इस बात पर भी फोकस करना है कि छोटे से छोटे किसान को भी आधुनिक टेकलोर्जी का लाख कैसे मिल पाएं देश के छोटे किसान टैक्टर पराली वाली मसीने एफ़ दिशनी मसीने एफ़ नहीं कर सकते क्या ट्रैक्टर और दूसरी मशीनों को शेयर करने का एक संस्तागत सस्ता और प्रभावी विकल्प किसानों को दिया जा सकता है आज जब हवाई जहां तक एरलाइन्स को गंटों के आधार पर किराये पर मिल जाते हैं तो किसानों के लिए भी ऐसी व्यवस्ताओं का विस्तार देश में किया जा सकता है किसान की उपच मंडी तक पहुंचने के लिए टरक एग्रिगेटर्स का प्रयोग तो इस कोरोना काल में कुछ हद तक किया भी गया था और लोगों को अच्छा लगा था इसका विस्तार खेट से मंडी या फैक्टरियों तक खेट से किसान रेल तक ये कैसे हो सकें इस पर हमें काम करना होगा खेटी से जुड़ा एक और अहम पहलू सॉयल टेस्टिंग का है बीते वर्षों में केंदर सरकार द्वारा करौनों किसानों को सॉयल हेल्थ कार दिये गए है अब हमें देश में सॉयल हेल्थ कार की टेस्टिंग के सुविदा गाओं गाओं तक पहुचानी है जैसे blood testing की लेप्स होती है, pathology lab होती है, उनका एक network होता है, वैसे ही हमें soil testing के लिए भी करना है और उसमें private party बहुत बड़ी मात्रावें जूड सकती है, और एक बाल soil testing का network बन जाएं, और किसान को soil testing के आदत हो जाएं, उसके अपने खेत की जमीन की सहत कैसी हैं, उस जमीन के प्रति उसके अंदर जाग रुकता आएगी, तो उसके सारे निर्णवें में बहुत बड़ा बढ़ावाएगा, देश के किसान को जीतना जादा अपनी मिट्टी की सहाथ के बारे में पता रहेगा, उतना ही अच्छा अच्छे तरीके से वो फसल के उत्पादन प प्रभाव पैदा करेगा, साथियों, एग्रिकर्टर सेक्टर में आरेंडी को लेकर जादातर योगदान पब्लिक सेक्टर का ही है, अब समय आ गया है कि इसमें प्राइवर्ट सेक्टर की भागिदारी बढ़ें, आरेंडी की जब बात आती हैं, तो सिर्फ बीच तक ही सिम नहीं, बल्कि मैं एक फसल से जुड़े पूरी साइंटिफिक एको सिस्टिम की बात कर रहा हूं, होलिस्टिक अप्रोच चाहिए, पूरा साइकल होना चाहिए, हमें अब किसानों को ऐसे विकल्ब देने हैं, जिसमें वो गेहू चावल उगाने तक ही सिमित न रहें, और ग जो हम आजबा सकते हैं, इसी तरह मैं आपको मिलेट्स के नए मार्केट को भी टैप करने का सुझाव दूँगा, मोटे अनाज के लिए भारत की एक बड़ी जमीन बहुत उप्योगी है, ये कम पानी में भी बहतरीन उपज देते हैं, मिलेट्स की डिमांड पहले ही दुनिया में बहुत अधिक थी, अब कोरोना के बाद, कोरोना के बाद तो ये इम्मुनिटी बुश्टर के रुपे बहुत पपिलर हो चुका है, इस तरह किसानों को प्रोसाइट करना भी फूर्ड इंडिस्ट्री के साथ्यों की बहुत बड हमारी यहां धीरे-धीरे फैला हो रहा है, और किसान भी हनीबी की दिसाद में काम कर रहे हैं, ऐसे में समुद्री तटपर, सीवीड और बाकी खेत्रों में हनीबी और फिर बीवेक्स, इसके मार्केट को टैप करना भी समय की जरूत है, सीवीड की फार्मिंग के लिए सीवीड से हमारे मच्वारों को आबदनी का एक बड़ा माध्यम मिलेगा, इसी तरह हम शहत के व्यापार में तो बहतर कर रहे हैं, हमें भी वैक्स की लेकर भी अपनी भागिदरी और बढ़ानी हैं, इसमें आपका जादा से जादा कांटुबिशन कैसे हो सकता है, इस पर ही आज जब दिन भर आप चर्चा करेंगे, विचार भी मस करेंगे, तो जरूर अच्छी अच्छी बातें उभर करके आएगी, जब प्राइवेट सेक्टर की ये भागिदारी बढ़ेगी, तो स्वाभाईव ग्रूप से किसान का भरोसा भी बढ़ेगा, हमार यहां कॉंट कॉंट्रेक फार्मिंग लंबे समय में से किसी ना किसी रूप में की जा रही है, हमारी कोशिच यह होनी चाहिए कि कॉंट्रेक फार्मिंग सिर्फ एक व्यापार बनकर ना रहे, बकली उस जमीन के प्रती हमारी जिमें, टेक्नोलोजी का एक संपोन समाधान मिले, इसके लि इसी तरह ग्रामिंड इंफास्ट्रेक्चर की फंडिंग में भी आपकी भूमी का एहम है, एक लाग करोड रुप्ये के इंफ्रा फंड का इंप्लिमेंटेशन भी उत्सावर तक है, इस कदम से खरीच से लेकर स्टोरेज तक की पूरी चेन के आधुनी करण को प्रोच्सान मिलेगा, इस बजेट में तो देश भर के एपीम सीज को भी इस फंड का लाब देने का फैसला किया गया है, देश में जो दस हजार एप्योज बनाने जा रहे हैं, इससे एक बहुत ही ससक्त को आपरेटिव की विवस्ता बन रही है, साथियों, इन संगठित प्रयासों को हम आगे कैसे बढ़ा सकते हैं, इस से जुड़े आपके सुझाओ बहुत अहम है, एक शेत्र में आपका एक अनुभव है, आपका एक वीजन है, सरकार की सोच, सरकार का वीजन, सरकार की ववस्ता, आपकी शक्ति, यह हमें मिला करके देश के क्रिशिक शेत्र में बढ़ला वस्ता के लिए आपके तरफ से जो भी विचार आएंगे, उनसे सरकार को बहुत मदद मिलेगी, आपके क्या प्लान है, सरकार और आप सभी साथ मिलकर कैसे चलेंगे, इस पर आप सभी खूले मन से चर्टा करें, आपके मन में जो विचार है, जुरूर दीजिए, हाँ, ऐसा ना होता ता अच्छा होता, ये होता ता अच्छा होता, तो कोई ये आखरी बजट नहीं है, इसके बाद भी कई बजट हम लेकर के आने ही वाले हैं, आप लोगों ने हमें सेवा करने का मोका दिया है, तो हम करते रहेंगे, इस बार तो जो बजट में आया है, उसको आ आने वाले एक साल में कैसे लागू करना, जल्दी से जल्दी लागू करना, जादा से जादा लोगों तक लाभ पहुचाना, इसी पर आज का समवाद फोकस रहेगा, केंदरित रहेगा, बहुत लाभ होगा, वैं चाहता हूं कि आपकी एक खुले मन की चर्चा, हमारे खेतों क हमारे किशान को, हमारे अग्रिकल्चर सेक्टर को, हमारे ब्ल्यू एककोनोमी के खेत्र को, हमारी वाइट रिवल्यूशन के खेत्र को, बहुत बड़ी ताकत देगी, फिर एक बार, मैं आपका बहुत बहुत आभार व्यक्तर करता हूं, धन्यवाद. तो क्रिशी सुधार उपर प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी बोलते हुए, सम्मिट में उन्होंने कहा कि किसानों को बड़ा बाज़ार मिले, पूरी कोशिश, पूरा प्रितना और यही वज़़े है कि बजट में भी प्रावधान किया गया है, किसानों को विकल्प मिले, य इन तमाम फायदों का जिकर करते हुए, प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने यह तमाम बाते कहीं